तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि फाइनली जियान भी अपने एंडलेस फायर डोमेन वापस लौट आता है। पर जब ये देखता है कि इसके जो एंडलेस फायर डोमेन की हाल है, बेहाल है, इसको काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और ये खुद को ब्लेम करने लगता है कि ये टाइम पर क्यों नहीं था यहाँ पर। और ये मतलब सबको बोलता है, इसके बाद ऐसा कभी दोबारा नहीं होगा और जिसने ये किया है उसको मैं खून के आंसू रुलाऊंगा। अब इधर यूनियन जो कि लगभग अपनी पूरी ऑरा यूज कर चुकी थी, जब ये देखती है यहाँ पर जियान आ चुका है फाइनली, ये कितना भी कोशिश करती है फिलहाल ये बेहोश होने लगती है। इधर जियान तुरंत ही आके यूनियन को पकड़ता है, पर इस समय इसके बॉडी में जो एंशिएंट जुआन रूलर था या इस इवन इसका एम्परर यान रिंग, इन दोनों में से एक फ्लक्चुएशन बाहर निकलता है और ये जो यूनियन के आईब्रोज पर वो गॉड पावर वाला पैटर्न था उससे कनेक्ट होने लगता है। इधर cailin और जुनेर मतलब यहाँ पर जो भी एविल ऑराज बची हुई थी उन्हें ये साफ करने लगती हैं। पर इस समय क्योंकि एंडलेस फायर डोमेन ने इस प्रकार के अटैक को भी संभाल लिया था तो इनका नाम वैसे भी और ज़्यादा फैलने वाला था। और दूसरा मतलब इनका जो एंडलेस फ्लेम अलायंस है वो तो और भी ज़्यादा सेंटर ऑफ ह्यूमन वर्ल्ड के आंखों में चुभने वाला था। एक मंथ के इस समय के बाद जियान वगैरह फाइनली वो जो टियांगजिंग कॉन्टिनेंट था जहाँ पर वो जो होल क्रिएट हुआ था वहां पर ये सूजिंग वगैरह के साथ जाता है। इधर जो टियांगजिंग कॉन्टिनेंट का हाल था सभी इस समय मानो डीप स्लीप में हो, शायद फोर्थ एविल गॉड ने एक इल्यूजन अटैक इन पर किया था। पर यहाँ पर मतलब सुजुइंग वगैरह नाइट डेमन जो होली फ्लेम है उसके पावर को फील करती है जो कि इसके बॉडी में है, क्योंकि ये जो फ्लेम था पहले कोई एक एल्डर xaioyan ही थे उनके पास हुआ करता था। इसके बाद ये दोनों ये जो होल था इसमें काफी अंदर जाने लगते हैं, पर यहाँ पर मोटुओ कहीं नहीं दिखता नहीं है, क्योंकि जब डेमन एम्परर ने मोटुओ को पंच किया था तो वह इसी खाड़ी में आकर गिरा था। अब जियान जैसे अपने क्लैन मार्क को एक्टिवेट करता है फाइनली इसको नीचे में मोटुओ दिखता है, पर इसकी हड्डियां टूटी हुई थी, डेड डॉग के समान ये नीचे पड़ा हुआ था, पर इसके फोरहेड पर एक मतलब रेड मार्क बना हुआ था और उसमें से एंशिएंट ऑरा बाहर निकल रहा था। जियान इस सीन को देखता और कहता है क्या ये इनके जायो क्लैन का ऑरा है जो कि इस बंदे की बॉडी पर है। पहले इसको लगता है ये क्लैन मार्क है इसके जायो क्लैन का, पर फाइनली ये रियलाइज करता है ये रिइंकार्नेशन मार्क था। सूजुइंग इस पर तुरंत ही अटैक करती है। मोटू को फील करता है कि अब इसका सोल भी धीरे धीरे खत्म हो रहा है, पर ये जब मर रहा था तो कहता है जायो क्लैन वालों तुम्हें मरना ही पड़ेगा, क्योंकि डेमन एम्परर ने इस पर जो अटैक किया था हालांकि वो इंजर्ड थे पर इनके एक ही अटैक के कारण मोटू लगभग मर चुका था। और ये था डेमन एम्परर का ट्रू स्ट्रेंथ। अब ये जो रिइंकार्नेशन सील था इस बंदे पर ये जायो क्लैन का ही था, और शायद ऐसा कहा जाता है वो जो ग्रेट एल्डर थे वो एट्थ स्टार रिइंकार्नेशन तक पहुंच चुके थे, और अगर ये जियान को मिल गया तो इसके लिए भी काफी अच्छा फायदा हो सकता है। सुजुइंग भी कहती है ये तुम्हारे लिए अच्छा है, फिलहाल ये जो सील था इसके हाथों में था और ये जियान की तरफ पास कर देती है। अब जियान भी सोचता है इस लड़की के लिए ज़्यादा अच्छा हो सकता था, क्योंकि वैसे भी इसका स्ट्रेंथ अब बढ़ने वाला नहीं है, और इस रिइंकार्नेशन पावर से शायद ये एट्थ स्टार के आसपास पहुंच सकती थी। और वैसे भी जो ग्रेट एल्डर थे इनके पास भी वही नाइट डेमन होली फ्लेम था जो कि सुजुइंग के पास है, तो इसके लिए परफेक्ट मैच था। अब जियान इसको बोलता है इसके बदले में मैं तुम्हें दूंगा जरूर कुछ ना कुछ, पर फिलहाल ये तुरंत यहाँ पर क्रॉस लेग बैठ जाता है और इस रिइंकार्नेशन पावर को ये धीरे धीरे एब्जॉर्ब करने लगता है। पर इसमें जियान ध्यान नहीं देता है। सुजुइंग जो रहती है वो जो थोड़ा बहुत यहाँ पर डेविल्स ऑरा थी इससे डिवोर कर लेती है। इधर एक दिन से ऊपर हो गए रहते हैं। जियान कितना भी कोशिश कर रहा था ये इस रिइंकार्नेशन सील को डिवोर नहीं कर पा रहा था। ये कितना भी कोशिश कर रहा था, जबकि ये जायो क्लैन के ही थे, पर एक रिपल्सिव फोर्स इसे ब्लॉक कर दे रहा था। शायद इसमें कोई एक स्ट्रेंज पावर था जो कि जियान एब्जॉर्ब नहीं कर सकता था। जियान फाइनली अपनी आंखें खोलता है। शायद सुजुइंग को इसके बारे में पहले से पता था और स्माइल करती है। तो जियान बोलता है मतलब तुम्हें पहले से पता था, अब वैसे भी अगर ये इस पावर को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है तो सुजुइंग ही इसके लिए बेस्ट कैंडिडेट थी।
वैसे वो जो बाम्बू एल्डर थे, यानी जिसकी जिनके पास वो प्रोफेसी वाली बुक रहती है, वो पहले ही बता चुके थे सुजुइंग को अगर कोई बंदा बहुत स्ट्रांग हो तो वो किसी भी प्रकार के रिइंकार्नेशन पावर को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है। और ये सुजुइंग को पता था कि जियान कोई नॉर्मल बंदा नहीं है। अब फाइनली सुजुइंग इस पावर को एब्जॉर्ब करने लगती है और इस दौरान ये प्रोसेस चलते रहता है और एक महीने निकल गए रहते हैं और सुजुइंग का जो पावर था ये half step seven star incarnation पर पहुंच जाता है और अब ये फ्यूचर में भी ग्रो कर सकती थी। इस दौरान वू यिंग भी बाहर आ चुकी थी और वहीं जो डाकियांग गोंग वाला एरिया था वहां पर इसमें काफी हलचल मच रहा था, मतलब शायद एक बड़ा तूफान आने वाला था। अब इधर जो फर्स्ट गार्जियन रहती है वो किसी मिशन पे गई थी, वो भी वापस लौट आई थी। अब इस समय जो चारों लड़कियां थी यानी जियान की चारों वाइफ्स, तो ये फिलहाल बातें कर रही थी। अब इधर xaioyan एल्डर फैंग लाओ से मिलता है, इन्हें देखकर कि ये चिंतित हो जाता है क्योंकि फैंग लाओ इस समय इनका हालत कोई खास अच्छा नहीं था और मानो इनको कोई बहुत गंदा लेवल पर टॉर्चर किया हो। जियान इनसे पूछता है, अब ये बता दी कि ये कई जगह पर गई ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में, उन्होंने कई फोर्सेस से कांटेक्ट भी किया और उन लोगों ने वादा भी किया कि वो जायो फैमिली को सपोर्ट जरूर करेंगे। फिर ये बोलते हैं लेकिन, और ये आगे बोल ही नहीं पा रही थी। जियान बोलता है बोलिए बोलिए मैं हैंडल कर लूंगा। ये बताते हैं कई लोग तो तैयार हो गए पर कई फोर्सेस ऐसे भी हैं जो इस समय थोड़े चिंतित थे और शायद जो ये पूरा ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर है इन्हें किंगडम ऑफ एंजल्स और ह्यूमन वर्ल्ड के सेंटर के लोग कंट्रोल करते हैं और जब तक ये लोग पचास परसेंट से ज़्यादा श्योर ना हो कि हम ही लोग जीतेंगे तब तक ये लोग हमारी हेल्प नहीं करना चाहते, क्योंकि इनको मालूम है अगर ये गलत टीम में रहे तो किंगडम एंजल्स वाले और ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर वाले इन्हें कभी भी मार सकते हैं। और इसमें जियान कई सारे लोगों को जो बाकी इसके आसपास के क्लैन थे जो इन्हें परेशान करते थे उन्हें सप्रेस करने के लिए भेज दिया था। उसके बाद जियान और फैंगलाओ एक इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेस पर निकल जाते हैं और वहां पर शायद ग्रेट वर्ल्ड के कई सारे पीक पावर्स इस बार इकट्ठा होने वाले थे। और ये जो प्लेस था काफी रिमोट एरिया में था, ह्यूमन वर्ल्ड के ये काफी एज पर था। अब जियान वगैरह फाइनली जगह पर आते हैं। ये जगह मतलब एक सुनसान वीराना जैसा लग रहा था और ये डेजर्ट प्लेस में बसा हुआ था। अब जियान को इतना तो समझ में आ जाता है शायद ये लोग जो आए हुए हैं ये अभी भी ह्यूमन वर्ल्ड वालों से डरते हैं, नहीं तो इतना बाहर में ताकि इन्हें कोई ढूंढ ना पाए, ऐसी जगह में मीटिंग करने का क्या ही मतलब है। अब फैंग लाओ आगे आगे जा रही थी और जियान इनको फॉलो कर रहा था। ये लोग फाइनली अपने डेस्टिनेशन के आसपास पहुंच जाते हैं। यहाँ पर इन्हें सात लोग दिखते हैं। इधर फैंग लाओ मतलब इन सभी को जियान से इंट्रोड्यूस करवाती है कि यही बंदा है जायो क्लैन का और एंडलेस फायर डोमेन का मास्टर। अब जैसे सातों लोग सुनते कि जायो क्लैन का है, ये जियान से बोलते हैं कि तुम अपना क्लैन मार्क दिखाओ पहले, क्योंकि ये लोग भी इस समय रिस्क नहीं लेना चाहते थे। अब जियान भी तुरंत ही इन्हें अपना क्लैन टैटू दिखा देता है। अब इनमें से एक जो बंदा था ये बताता है इसका जो स्पिरिट स्वॉलोइंग क्लैन है ये जायो क्लैन को जनरेशन से फॉलो कर रहा है, अगर आपको कोई जरूरत है तो हम मुझसे आप बता सकते हो। और स्पिरिट स्वॉलोइंग क्लैन मतलब जब से जायो क्लैन डिसअपेयर हुआ था ये फिर भी इन्हें ढूंढ रहे थे। अब जियान भी सोचने लगता है शायद अब ये मतलब अंडरवर्ल्ड जा सकता है। पर इस दौरान एक वुमेन जो थी इन सात लोगों में से ये बोलती है कि हम लोग भी मतलब जायो क्लैन को सपोर्ट तो करते थे, पर क्या पता इस बार एंडलेस फिल्म अलायंस में कोई ऐसा बंदा ज्वाइन कर ले, ऐसा क्लैन जो कि जायो क्लैन का दुश्मन हो, हम जानते भी ना हो, और वो पीछे से हमारे पर वॉर कर दे। तो इसलिए मैं फिलहाल अभी भी थोड़ी चिंतित हूँ। वैसे भी जियान इसमें कोई जल्दीबाजी में नहीं था, सभी के ये कंसर्न सुनने के लिए आया था। पर जियान जानता था अगर गॉडेस याओजी वगैरह और कुछ पावरफुल फोर्सेस को ये लोग रिकवर कर ले तो ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर भी इतना आसानी से इन पर अटैक नहीं कर पाएगा।
और वैसे भी जियान को मालूम था कि इसको भी एनिमी के बारे में एक्चुअल पता है नहीं। मेरा डिस्कशन खत्म हो जाता है। ये सभी समय निकलने वाले थे, पर इनमें से जो एक बंदा था जो कुछ नहीं बोला था, ये अचानक से बोलता है। इस बंदे की आंखें भी मतलब डार्क कलर की थी। जियान भी कुछ समझता है। इसका पावर जो था बॉडी में अपने आप इस समय मूव करना शुरू कर दिया था। और शायद यहाँ पर आए हुए सभी लोगों में यही शायद सबसे ज्यादा पावरफुल बंदा था। ये बंदा डायरेक्टली जियान से कहता है, मैं आपको एक जगह पर इन्वाइट करना चाहूंगा और उस जगह का नाम है हेल। इतना बोलते हैं इस बंदे के बॉडी से इसकी बॉडी एक्सप्लोड कर जाती है और एक पिच ब्लैक ब्लड बाहर निकलता है और पूरे स्पेस जो था उसको घेर लेता है। अब इस सीन को देख करके छह लोग और भी ज्यादा डर जाते हैं। इनको लगा नहीं था कि इन सात लोगों में एक बंदा ऐसा भी होगा जो कि एक ट्रेटर होगा। अभी जो बंदा था जो कि इस समय ब्लड स्ट्रीम में बदल चुका था, वो जियान से कहता है, मुझे मालूम है कि ड्रैगन किंग तुम्हें सपोर्ट करते हैं, थंडर लॉर्ड का भी तुम्हें प्रोटेक्शन है, तुम जायो क्लैन के डिसेंडेंट हो, पर ये दुनिया इतनी सिंपल नहीं है, मेरे साथ चलो, तुम्हें कोई जज करना चाहता है। मतलब शायद Hell World के कुछ पावरफुल लोगों ने इस बंदे को जियान को यहाँ पर लाने को बोला था। उन लोगों का शायद एक ही मकसद था, जायो क्लैन का जो लास्ट डिसेंडेंट है उसे भी खत्म कर देना। और इसमें जो बाकी छह लोग थे वो इस प्रकार के प्रेशर के कारण इनका सोल मानो टॉर्चर हो रहा हो। बस एक ही बंदा था जियान, जिससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। और पर इस दौरान वो जो स्पिरिट स्वॉलोइंग रेस का बंदा था वो जियान से कहता है कि इसके लीडर डिस्कस करना चाहते तुमसे कुछ, तो वहां जरूर जाना। उसके बाद ये सभी छह लोग यहाँ पर मारे जाते हैं। और इस समय जियान के बॉडी से टेरिफाइंग फोर्सेस भी बाहर निकलने लगते हैं, खास करके वो जो जायो लिंगसान थी, गॉडेस ऑफ वॉर, उनका जो वो पावर था डार्क डोर वाला, इस समय बाहर निकलने लगता है। और इस जियान की बॉडी को फिलहाल प्रोटेक्ट कर रहा था। पर इस समय जो डार्कनेस वाला पावर था इस बंदे का, ये धीरे धीरे जियान को एक अननोन वर्ल्ड में ले जाने लगता है। और ये जो नया वर्ल्ड था यहाँ पर जियान भी फील कर रहा था, इसके बॉडी के जो पावर्स इस समय थोड़े सप्रेस हो गए थे। अब जियान को इतना तो समझ में आ गया था कि शायद ये बंदा जो था और इसके क्लैन वाले जायो फैमिली को सप्रेस करने वालों में से एक हो सकते हैं। अब इधर डेजर्ट में दो हिडन फिगर्स को दिखाया जाता है। ये भी डिस्कस कर रहे थे इस बंदे का जो पावर है थोड़ा अलग है, पर दूसरा बंदा कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं सन ऑफ हेवन हूँ, तो मेरे सामने ऐसे बंदे भी कुछ भी नहीं है, चाहे वो जायो क्लैन का भी हो तो भी। और शायद यही बंदा इन सब चीजों को प्लान कर रहा था, और अगर ये बंदा जियान को मार दिया तो शायद ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर के जो मास्टर हैं इससे अच्छा खासा रिवॉर्ड देने वाले थे। पर शायद ये दोनों बंदे भी ह्यूमन वर्ल्ड के सेंटर के थे नहीं, पर इनके पीछे का जो पावर था, मतलब इनका जो बैकअप था, काफी स्ट्रांग होगा। अब इधर फैंग लाओ की भी हालत खास अच्छी नहीं थी, धीरे धीरे इनका भी जो पावर था खत्म हो रहा था। जियान इन्हें देखता है और कहता है मैं आपको वापस भेज देता हूँ, ये लोग मेरे लिए आए हुए हैं। पर ये थोड़ी चिंतित हो जाती कि आपके बिना एंडलेस फायर डोमेन। जियान बोलता है टेंशन मत लीजिए, मैं मरूंगा नहीं, मुझे इस Hell World में जाना ही पड़ेगा। और जियान तुरंत ही अपने होली फ्लेम से इन्हें दूर भेज देता है, क्योंकि जियान को इतना तो फील हो गया था कि जो जायो लिंगसान के पास पावर था वो शायद Hell World से रिलेटेड है। अब जियान को वैसे भी जो इसको लोग सपोर्ट करने आए थे छह क्लैन के, उनका जो इश्यूज था ये जान चुका था, जैसे कि spirit swallowing clan, the sword domain, the holy valley of spirit medicine, Kunlun immortal land वगैरह वगैरह। और इधर ये जो डार्कनेस पावर था जियान को धीरे धीरे नीचे खींचने लगा था, और जियान भी इस पावर से खुद को डिफेंड नहीं कर रहा था, बल्कि इस पावर के द्वारा गाइड होकर जहाँ पर ये ले जाना चाहता था वहाँ पर जाना चाहता था। अब जियान भी सोचता है ये किस प्रकार के पावर है, Hell World इसको पता नहीं था फिलहाल, मतलब वर्ल्ड के बारे में तो जानता था पर इनके लोग कितने मिस्टीरियस हैं इसको पता नहीं था। पर इसमें जो डार्क फोर्स था ये जियान को सोल वगैरह को इरोड करने की कोशिश करता है, पर जियान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। थोड़ी समय मतलब जियान के सामने एक ब्लैक डोर दिखता है और ये जो पावर था ये यूनिक था शायद इस वर्ल्ड का। जियान को समझ में थोड़ा बहुत आने लगता है शायद ये Hell World का पावर है। ये तुरंत इस डोर में एंटर कर जाता है, पर इसको सामने में 18 लेयर्स दिखते हैं। 18 लेयर मतलब 18 स्पेसिस टाइप, और शायद इस वर्ल्ड में एक स्ट्रॉन्ग ऑरा है जो उसके आने का वेट कर रहा था। और जैसे जियान यहाँ पर पहुंचता है, यहाँ पर एक गेट ऑफ हेल था, तो एक बंदा जो यहाँ पर खड़ा था गेट कीपर, ये जियान को बोलता है welcome to the gate of hell. अब ये बंदा मतलब जियान को बताता है यहाँ पर टोटल 3 गेट्स ऑफ डेथ हैं और इन तीनों को पास करने के बाद तुम उस बंदे से मिलोगे जो तुम्हें देखना चाहता है। हाँ, अगर तुम फेल हो गए तो तुम यहीं पर हमेशा के लिए फंस जाओगे और शायद तुम कभी भी जन्म भी नहीं ले पाओगे दोबारा। और शायद जो बंदा वेट कर रहा था जियान का, ये उन बंदों में से एक है जिसने कि जायो फैमिली को सप्रेस करने में बाकियों का मदद किया होगा। और ये बंदा शायद इस समय इन 3 गेट ऑफ हेल से जियान का स्ट्रेंथ चेक करना चाहता था। बंद जियान के हिसाब से बंदे का जो स्ट्रेंथ था वो 6 स्टार रिइंकार्नेशन पर था। तभी ये बंदा बोलता है स्ट्रेंथ, क्या तुम जो सोच रहे हो वो सही है, क्या ये तुम्हारा इल्यूजन नहीं है? और उसकी बॉडी से जो पावर निकलता है इसे देखकर जियान भी थोड़ा सा हैरान हो जाता है। फिर जियान बोलता है ठीक है फिर फाइट कर ही लेते हैं। और जियान के बॉडी से तुरंत ही होली फ्लेम्स निकलने लगते हैं। इसके बॉडी के आसपास एक होली फ्लेम का हेलो पावर भी बन गया था। जो बंदा था उस मिस्टीरियस फोर्स ने मतलब जियान को डिस्ट्रॉय करने के लिए भेजा था। तो गाइस मैं थोड़ा धीरे ही बोल रहा हूँ क्योंकि सर्दी थोड़ा ज़्यादा ही है। वैसे अगर पास्ट की बात की जाए तो जायो क्लैन जब एविल क्लैन से फाइट करने के बाद वापस लौटा था, फिर भी इनके क्लैन में मतलब हाफ गॉड लेवल के बंदे थे, इवन 9 फोल्ड रिइंकार्नेशन के बंदे थे। तो जायो क्लैन के सामने तो किंगडम ऑफ एंजल्स वाले भी कुछ नहीं थे, पर इन लोगों ने मिल करके जायो क्लैन को सप्रेस किया था और रातों रात जायो क्लैन गायब हो गया था। और अगर उस समय जायो क्लैन बाकी लोगों के मैटर में पड़ जाता, यानी सबको इस समय ये मिला लिए होते, तो ऐसा जायो क्लैन पर मुसीबत आता ही नहीं। जायो क्लैन का शुरू से कैसा रहता था, ये लोग दूसरों के मैटर में बोलते ही नहीं थे। अब इधर ये जो बंदा था इसके बॉडी से मतलब एविल शेडोज निकल रहे थे और एक powerful attack top immortal arts level का एलेगी ऑफ थंडर ये जियान पर लॉन्च कर दिया था। इसमें से कई सारे मतलब थंडर बोल्ट्स निकल रहे थे और ये जियान के बॉडी से लगातार टकरा रहे थे, पर जियान की बॉडी में कुछ ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा था क्योंकि जियान के बॉडी में ड्रैगन गॉड का पावर था ट्रांसफॉर्मेशन का, और साथ में ये थंडर लॉर्ड के जो पावर्स थे उनसे भी अपनी बॉडी को टेम्पर्ड किया था। तो बिजलियों के खिलाफ ये काफी इसकी बॉडी इम्यून थी। पर तुरंत ही समय जियान की आंखों में भी थंडर बोल्ट और उसकी बॉडी से भी थंडर बोल्ट बाहर निकलने लगते हैं और इसके थंडर बोल्ट को निकलते हैं उस बंदे के जो थंडर बोल्ट थे वो शांत हो जाते हैं। पूरा आसमान इस समय शांत पड़ गया था। और ये जो वुमेन थी जो जियान से फिलहाल फाइट कर रही थी, ये भी 6 स्टार इनकारनेशन पर थी, पर जियान के पावर के सामने मानो इसकी बॉडी ही फ्रोज हो गई हो। पर ये जियान को देख करके जो कि इसमें जमीन पर गिरी थी स्माइल करती है और तुरंत ही मतलब जियान इसके जो बॉडी का वाइटैलिटी पावर भी था उसे भी डिवोर कर जाता है। पर तुरंत यहाँ पर स्पेस में एक दूसरा थंडर फोर्स प्रकट होता है जो कि उस वुमेन के जैसा ही था और ये मतलब जियान के थंडर पावर के समान ग्रे लग रहा था। और ये बंदा वही था सन ऑफ हेवन। और जो हैंडसम मैन अभी प्रकट हुआ था ये स्माइल कर रहा था कि कोई भी हो जाए, इवन अगर थंडर लॉर्ड आ जाए, ड्रैगन किंग भी आ जाए, पर ये अगर बंदा मारा गया तो वैसे भी ये जो वर्ल्ड है ये स्टेबल हो जाएगा। और इसका एक ही मकसद था जियान को मारना।
जियान अभी फर्स्ट गेट को पार करके सेकंड गेट की तरफ बढ़ रहा था। इतना तो जियान को समझ में आ जाता है ये जो स्पेस है एक अलग स्पेस है, पर जियान जब दूर में देखता है एक मतलब पावर जो कि जिसमें से रेड कलर की ऑरा निकल रही थी, ये समझ जाता है ये जो पहला बंदा था उससे कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। अब जियान हैरान था कि जो पहला वाला बंदा या बंदी थी उसके पास थंडर एट्रीब्यूट का पावर था, पर ये जो दूसरा वाला बंदा है ये वुड एट्रीब्यूट वाला है। इसे थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगता है कि जो भी बंदा है इसके पीछे ये पूरा प्लान किया हुआ है। और वहीं पर जो स्पिरिट स्वॉलोइंग क्लैन के लीडर थे पता नहीं कहाँ पर एक Hell World के ही बंदे से फाइट कर रहे थे। अब इधर ये जो बंदा था वुड एट्रीब्यूट वाला जियान पर एक पावरफुल अटैक कर देता है। जियान अपने होली फ्लेम से इसके अटैक पर अपना अटैक लॉन्च करता है, पर कुछ भी नहीं होता है। ये हैरान हो जाता है। यहाँ पर इसका जो होली फ्लेम का पावर था मतलब ये यूज नहीं कर पा रहा था। इसको समझ में आ जाता है कि यहाँ पर बस ये वुड एट्रीब्यूट के ही अटैक्स को यूज कर सकता है। मतलब जो स्पेस जिसने बनाया था वो जियान के हर प्रकार के पावर को टेस्ट करना चाहता था। अब ये तुरंत अपने वुड एट्रीब्यूट के पावर को रिलीज करता है और इसको जो वो नाइन टेल्स फॉक्स क्लैन के लीडर ने जो एक वुड एट्रीब्यूट का पावर दिया इसे ये फिलहाल निकालता है। ये एक टॉप इमोर्टल टेक्निक था और शायद ये जो बंदा भी था जियान का अपोनेंट, ये इसी चीज का वेट कर रहा था। हालांकि जियान का जो वुड एट्रीब्यूट पर कंट्रोल था ये थंडर एट्रीब्यूट और फायर एट्रीब्यूट से थोड़ा वीक था, पर फिर भी औरों के मुकाबले तो ये अच्छा ही करता था। अब जियान का जो अटैक था तुरंत ही जो सामने वाला बंदा था उसके बॉडी के ऑरा को डिवोर करने लगता है। इससे जियान का जो स्ट्रेंथ भी था पहले से थोड़ा रिकवर कर जाता है। जियान को समझ में नहीं आ रहा था ये हो क्या रहा है। हालांकि इस-, इसके पास अगर आपको याद हो तो सोल डिवोरिंग टालिस्मैन था, तो इससे ये इनके पावर को प्योर करके एब्जॉर्ब कर लेता था। उसके बाद जियान मतलब बा-, बाकी चीजों को इग्नोर करते हुए थर्ड गेट की तरफ बढ़ने लगता है। अगर इस तीसरे बंदे को ही हरा दिया तो जो बंदा शायद Xaio क्लैन को सील करने में मदद किया था ये उससे फिर मे बी मिल सकता है। कुछ भी हो जियान उससे फाइट तो करेगा ही। स्पेस में जब जियान आता है तो इसको सी सरफेस दिखता है, पर इस हवा में और समुद्र के लहरों में एक अलग ही वायलेंट ऑरा थी। जियान समझ जाता है इस बार शायद इसके वाटर एट्रीब्यूट का टेस्ट है। अब एक पावरफुल क्रिएचर इस समय इस समुद्र के लहरों में से बाहर निकलने लगता है। जियान इसे देखते ही समझ जाता है ये half step seven star reincarnation पर है। अब ये बंदा बताता है ये है गार्जियन प्रेजेंस सी गेट का। इसमें जो बंदा ये निकला था इसके जो कपड़े थे वो ग्रे कलर के थे, इसके बाल भी ग्रे कलर के थे, पर इसकी आंखों में एक अलग ही मर्डरस ऑरा को देखा जा सकता था। अब ये ग्रे फिगर जियान की तरफ देखकर स्माइल करता है कि तुम अभी तक मरे नहीं। जियान भी हंसता कहता है तुम लगता है शायद मुझे मरते हुए देखना चाहते थे। और इधर जियान का भी strength half step seven star incarnation पर ही था, तो अगर ये किसी भी वर्ल्ड में जाए एक पावरफुल फोर्स तो माना ही जा सकता है। अब ये बंदा जियान से कहता है मैं तुम्हें नहीं मरता हुआ देखना चाहता हूँ, पर कई सारे लोग ऐसा चाहते हैं। तुम्हारे यहाँ आने से कई सारे लोग इस समय डिससेटिस्फाइड हैं। तुम्हारे प्रकट होने से कई लोगों की नींद उड़ चुकी है और हमें ऐसा परमिशन मिला है कि तुम्हें मारना है। जियान बोलता है कौन है वो लोग? ये बोलता है उसके, उसके पहले तुम्हें मुझे हराना पड़ेगा। इधर जियान तुरंत ही हाफ ड्रैगन और हाफ ह्यूमन में बदल जाता है। अब इधर ये जो ग्रे क्लॉथ फिगर था एक पाम अटैक जियान की तरफ लॉन्च कर देता है। अब जियान के हाथों में भी जो इसका पैटर्न था ड्रैगन क्लैन वाला वो एक्टिवेट होता है और ये बंदा अपने अटैक से जियान के आसपास एक वाटर एट्रीब्यूट का प्रिजन बना रहा था। अब ये बंदा अपने वाटर कॉलम से कितने भी जियान पर अटैक कर रहा था, जियान को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था, कोई नुकसान ही नहीं हो रहा था इसका। अब जियान भी सोचता है इस बैटल को भी इसे जल्दी ही खत्म करना पड़ेगा और ये तुरंत ही एक टॉप इमोर्टल आर्ट से जो कि वाटर एट्रीब्यूट का था इस बंदे को हरा देता है। और तुरंत ही जो बंदा था सामने पर अपने आप ही गायब हो जाता है। और तुरंत ही जो सामने का डोर ऑफ लाइट था इसमें से एक लाइट निकलने लगती है और ये जियान को डायरेक्ट कर रही थी कि तुम्हें अब जाना कहाँ पर है। और इधर काफी दूर में एक जगह दिखाया जाता है, यहाँ पर काफी ग्लूमी ऑरा थी और कई सारे स्ट्रॉन्ग मैन खड़े थे। किसी के पास व्हाइट हेलो का पावर था, किसी के पास ब्लैक हेलो का, किसी का सर जो था बुल के समान था। ये सभी मतलब थोड़े वियर्ड दिख रहे थे। पर इन लोगों में से कई सारे लोग चिंतित थे इस प्रकार के चीज को करके ये लोग जायो क्लैन के खिलाफ वॉर डिक्लेयर कर रहे हैं और अगर उस xaioyan को पता चल गया तो वो अपने एंडलेस फ्लेम अलायंस की मदद से इन्हें हरा सकता है। पर इनमें से एक बंदा कहता है वैसे भी जायो क्लैन को सप्रेस करने में हमने पास्ट में मदद किया था, तो ये बंदा xaioyan तुम्हें क्या लगता है हमें मतलब छोड़ देगा? इनमें से एक बंदा कहता है ये xaioyan ये तो जायो क्लैन के जो लोग हैं उनसे भी ज़्यादा टेरिफाइंग है, अगर ये इसको ऐसा ही मौका मिलता रहा तो ये हमें भी और जो लोग ने जायो क्लैन को सप्रेस किया था ये किसी को भी नहीं छोड़ेगा। इनमें से एक बंदे का नाम फूजुन था। इनमें से एक बंदा था यान लुओ करके, वो बोलता है जायो क्लैन क्या ये सच में मर चुके हैं? इनको याद था कि एक बार जायो लिंगसैन आई हुई थी और वो अकेले इनके Hell World को तबाह कर दी थी। और इनमें से एक बंदा बोलता तुम टेंशन मत लो, हमारे पास एक ट्रिक है, उससे हम आराम से अपने क्लैन का यानी Hell World का मैटर रिजॉल्व कर सकते हैं। इधर एक बंदा था जो मतलब यहाँ के कोई लीडर होंगे, उन्हें टीचर बोलता और कहता है अगर जायो लिंगसान का मैटर जियान को समझा दिया जाए तो हमें कोई हार्म नहीं करेगा। ये जगह काफी दूर था, यहाँ पे एक लेक था, यहाँ पर एक वुमेन थी मतलब जो दूर से ही जियान को देख रही थी और इसके सामने एक ओल्ड लेडी बैठी हुई थी। इन लोगों को पता था कि जायो क्लैन का क्या ही लेवल है और xaioyan के लाइफ के बारे में इनके Hell World में रिकॉर्ड्स भी थे, क्योंकि Hell World किसी के भी शायद लाइफ का रिकॉर्ड्स रखता है। और शायद ये जो बंदा xaioyan है ये जायो क्लैन के द्वारा मतलब जायो क्लैन इतना कोमल दिल का नहीं है, बहुत ही खतरनाक बंदा है। ये बंदा एक प्योर पागल के समान है। पर ये ओल्ड लेडी अपनी इस शिष्या से कहती है ये बैटल तो होकर ही रहेगा, ये बंदा बस हमारे Hell World के साथ वॉर नहीं करने वाला, ये पूरी दुनिया को चैलेंज करेगा। अब इस दौरान इन लोगों के पास शायद एक फायर ऑफ रिइंकार्नेशन का पावर था, शायद इस चीज की मदद से ये जियान से बार्गेन कर सकते थे अगर ये लोग हार गए तो। अब इधर जियान एंड ऑफ हेल में एंटर कर चुका था इन तीनों गेट को पार करके, और इसकी आंखों में एक अलग ही लेवल का गुस्सा था। जियान यहाँ पर चीखता है कौन है सामने आओ, पर फिलहाल अभी तक इसके सामने कोई नहीं आया था। और यहाँ पर इसको नीचे में कई सारे हड्डियां वगैरह दिखती हैं और ये Hell World का एक्चुअल सीन था। आगे जब ये बढ़ता है तो इसको एक राउंड प्लेटफॉर्म दिखता है और यहाँ पर इसे कई सारे टेरिफाइंग ऑरास दिखते हैं। ये देखता और पहचान जाता है ये तो स्वॉलोइंग किंग है। इसके बॉडी में अगर आपको याद हो तो एक स्वॉलोइंग फ्लेम टेक्निक भी है जो कि हमेशा शांत रहता था, एक अलग ही मतलब फ्लक्चुएशन होने लगता है। तुरंत ही स्वॉलोइंग किंग जो कि शायद इस समय काफी बुरी स्थिति में थे, ये जियान से कहते तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था बच्चे। इनकी हालत काफी खराब थी, इनके हड्डियां वगैरह टूट चुके थे। और इस समय इसके सामने में एक बंदा खड़ा था जो कि सिल्वर व्हाइट रोब कपड़े पहन के खड़ा था। ये देखता और कहता है कि क्या तुम ही जियान हो? जियान भी फील कर सकता था ये जो बंदा इसके सामने है सिल्वरी व्हाइट कपड़े पहने हुए, इसका ऑरा काफी स्ट्रांग है, स्पिरिट स्वॉलोइंग किंग काफी पावरफुल थे, शायद ये एट स्टार रिइंकार्नेशन पर थे, फिर भी ये काफी वीक लग रहे थे। इनका जो वाइटैलिटी था धीरे धीरे खत्म हो रहा था। अब जियान को भी मालूम था कि जायो क्लैन के साथ स्पिरिट क्लैन का काफी अच्छा रिलेशन है, अब कुछ भी हो जाए इन्हें तो बचाना ही पड़ेगा। अब जियान जैसे स्पिरिट स्वॉलोइंग किंग को प्रोटेक्ट करने के लिए आगे बढ़ता है, ये देखता है कि नीचे में एक अबिस इसको दिखता है और वहां पर मतलब आग की लपेटे थी, एंडलेस फर्नेस था और उसके बीच में एक सोल बॉडी था जो कि थोड़ा इल्यूजनरी दिख रहा था। ये बेसिकली स्वॉलोइंग किंग का सोल बॉडी था जिसे ये बंदा शायद जला रहा था। और ये जियान से कहता है तुम्हारे पास दस मिनट है, और यही था वो बंदा Son of heaven. Son of heaven काफी टैलेंटेड बंदा था, ये एंशिएंट हेवनली पैलेस का था। और जब ऐसे बंदे मतलब जो सेवंथ स्टार रिइंकार्नेशन में पहुंच जाते और कई सारे ये ऑनर्स पाते हैं, उसके बाद ही इनको सन ऑफ हेवन्स कहा जाता है। सॉल्विंग किंग मतलब जियान को बताते हैं कि ये मतलब एंडलेस फायर डोमेन जा रहे थे, पर बीच में इन लोगों ने इसे पकड़ लिया था। अब जियान की आंखों में एक अलग ही लेवल का पागलपन था, फिर भी इनसे पूछता कि आपके और हमारे ज़ायो फैमिली में क्या रिलेशन है। अब इधर इनकी जो, अ, सोल बॉडी थी धीरे धीरे गलना शुरू हो गई थी। ये बोलते हैं मेरी जान की फिक्र मत करो, ये बंदा एक जीनियस है और ये अपना जो सोल था उसको शायद एक्सप्लोर करने को सोचते हैं। तभी जियान कहता है मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, मैं इस बंदे को दिखाना चाहता हूँ कि ज़ायो क्लैन का फियर क्या होता है। और तुरंत इसकी बॉडी जो थी इससे होली फ्लेम बाहर आने लगते हैं। अब इस सीन को देखकर के सन ऑफ हेवन कहता है तुम ज़ायो क्लैन वाले सच में काफी एरोगेंट होते हो और यही, और तुम काफी काइंड भी होते हो और यही तुम्हारे डाउनफॉल का कारण भी है। और इस समय इसके हाथों में तीन बीट्स को देखा जा सकता था जो कि काफी तेजी से रोटेट कर रहे थे, जो कि इस फर्नेस में कूद रहा था स्पिरिट स्वॉलोइंग किंग को बचाने के लिए। ये चिंतित हो जाते हैं क्योंकि इनका स्ट्रेंथ एट स्टार पर था, पर ये जो आग था अंदर में शायद काफी वियर्ड था। इवन अगर कोई बंदा फायर एट्रीब्यूट का काफी पावरफुल भी हो तो भी शायद इस प्रकार के फायर को झेल नहीं सकता था। तो ये जियान को मना करते हैं क्योंकि ये इन एंशिएंट पैलेस वालों का एक ट्रैप हो सकता है। उन लोगों का एक ही मकसद था कि ज़ायो क्लैन को पूरी तरह से खत्म कर देना, कि मतलब फ्यूचर में ज़ायो क्लैन रिकवर ही ना कर पाए। जियान जैसे मतलब इस कॉल्ड्रन के नीचे आने लगता है फर्नेस में, ये फील करता है इसका जो फायर एट्रीब्यूट है इसका पावर थोड़ा वीक हो रहा है, मतलब कि शायद इस फर्नेस के नीचे में एक क्रिएचर होगा जो कि किसी के सोल को भी डेवोर कर सकता है और फायर को भी वीक कर सकता है। ये कितना भी कोशिश कर रहा था फिलहाल, पर ये स्पिरिट स्वॉलोइंग किंग के जो सोल था उसको छुड़ा नहीं पा रहा था। इधर ये सन ऑफ हेवन काफी तेजी से स्पिरिट स्वॉलोइंग किंग की तरफ बढ़ता है और इस समय तक आसमान में एक दस हजार मीटर का एक जायंट टाइगर प्रकट होता है। उस टाइगर की बॉडी में से जियान एक फैमिलियर फ्लक्चुएशन फील कर सकता था क्योंकि इसमें थंडर पावर, वुड पावर और वाटर पावर तीनों मिक्स थे और इसमें जियान ने अपना फायर पावर भी मिक्स किया था। इस प्रकार के अटैक से भी ये स्वॉलोइंग किंग की बॉडी को आजाद नहीं करवा पाता, मानो ये जो फर्नेस हो इसके पावर को ही यूज कर ले रहा हो। अब जियान का ध्यान जाता है सीधा फर्नेस के बिलो में क्या है ऐसा चीज। इसने चार एट्रीब्यूट्स यूज किए थे फिर भी इस फर्नेस को कुछ नुकसान नहीं हुआ था। जियान अपने सातों होली फ्लेम से उस मतलब जो क्रिएचर होगा उसकी तरफ जाने लगता है। इस दौरान ये अपने गोल्डन ड्रैगन के ड्रैगन क्लॉज अटैक के थ्रू मतलब इस फर्नेस के नीचे धीरे धीरे पहुंचने लगता है। पर इस समय वो जो नीचे में एंशिएंट क्रिएचर था उसके अंदर से भी एक अलग ही लेवल का लालचपन बाहर आ रहा था और शायद वो जो क्रिएचर था वो धीरे धीरे फिलहाल रिकवर कर रहा था। पर इस समय जियान के बॉडी में जो गोल्डन ड्रैगन किंग का ऑरा था, जो ड्रैगन ब्लड और इसका जो पावर ऑफ डोमिनेंस था, ये दोनों इस समय एक्टिवेट होते हैं। और तुरंत ही तब तक इस समय वो जो क्रिएचर था इस फर्नेस से बाहर आ जाता है और वो क्रिएचर तुरंत ही आसमान में जाता है। और जो सन ऑफ हेवन जो रहता है वो जियान से कहता है कि बहुत लंबे समय तक इस चीज को कोई रिलीज नहीं कर पाया, for thank you for that. Spirit swallowing king जो कि चेन से बंधे हुए थे वो देखते और कहते ये तो हेल ड्रैगन है। ये भी एक बार को चौंक जाते हैं, इन्हें भी लगा नहीं था कि ये बंदा मतलब जियान को एक हेल ड्रैगन के द्वारा मरवाना चाहता है। अभी सन ऑफ हेवन जियान से कहता है क्या तुम्हारे पास अभी भी कॉन्फिडेंट है कि तुम मेरे एनिमी बन सकते हो, क्योंकि जो हेल ड्रैगन है इसका स्ट्रेंथ एट स्टार रिइंकार्नेशन के आसपास माना जाता है, ये फायर के लिए इम्यून है और वैसे भी सन ऑफ हेवन का भी स्ट्रेंथ सेवन स्टार रिइंकार्नेशन के शायद पीक पर है। तो ये सन ऑफ हेवन काफी खुश था कि ये इसका एक परफेक्ट प्लान है और ये आराम से यहाँ पर जियान को हरा सकता है। जियान फिलहाल कुछ बोलता नहीं है। अब इधर ये जो सन ऑफ हेवन था अपने हेल ड्रैगन से कहता है इसे साथ में डिस्ट्रॉय करते हैं। जियान इधर अपने सातों कलर के फ्लेम से एक लोटस सीड बना लिया था। जियान अपने इस अटैक से इस हेल ड्रैगन पर अटैक करता है, पर जो हेल ड्रैगन था इसकी बॉडी में ब्लैक पैटर्न थे, इसको ज्यादा कुछ होता ही नहीं है। जियान के इस Seven colour angry Buddha lotus से भी इसके तो मतलब होश ही फिलहाल उड़ जाते हैं। स्वॉलोइंग किंग इस समय बोलते हैं कि जो डेमन ड्रैगन ऑफ हेल है ये पावरफुल था पहले, अभी भी है, और ये नाइन ड्रैगन किंग्स जो हैं उनका एक लॉयल साथी था और ये मतलब फायर ड्रैगन किंग का एक फॉलोअर था जो कि उन्हें हमेशा फॉलो करता था। पर इसे कुछ सिनिस्टर विलन्स ने अपनी तरफ कर लिया, इसकी वजह से फायर ड्रैगन किंग गुस्सा हो गए और इसे मारने के लिए ढूंढने लगे। तो ये बसते बसते फिलहाल Hell World में आके छिप गया था और इस Hell World में आने के बाद इस प्रकार के ऑरा के कारण इसकी बॉडी और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई थी। फिर भी जियान मतलब ज़्यादा कुछ बोलता नहीं है, ये सन ऑफ हेवन की तरफ देख करके एक वाइल्ड स्माइल देता है। इस समय जियान के बॉडी में जो गोल्डन ड्रैगन किंग का ब्लड था उसमें थोड़े बहुत उबाले आ रही थी और उसका जो होली फ्लेम हो या वो डेविल पावर हो या इसका खुद का पावर इस समय शांत हो गया था। इधर स्वॉलोइंग किंग जियान से कहते हैं तुम जायो फैमिली के लास्ट होप हो, यहाँ से चले जाओ, नहीं तो अगर मैं फ्यूचर में xaio टियान से मिला तो मैं उसे क्या एक्सप्लेन करूंगा। जियान से कहता है सीनियर आप टेंशन मत लो, ये मेरा खुद का बैटल है। अब जियान को थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगा था। ये जो सन ऑफ हेवन था इसके पास तीन पावर्स थे, वाटर के, थंडर के और वुड के। मतलब जियान जो तीन बंदों से फाइट किया था उनके पावर को इसने इम्प्रेजेंट कर लिया था और इन तीनों पावर को इसने हेल ड्रैगन की बॉडी में इंजेक्ट कर दिया था। तो ये जो हेल ड्रैगन था इसके पास चार एट्रीब्यूट थे और Hell World के जब वर्ल्ड मास्टर ने इसे बचाया तो धीरे धीरे इसने अपना कॉन्शियसनेस भी खो दिया था। इसके बॉडी में थोड़ा बहुत ही इसका ओरिजिन पावर बचा हुआ था। मतलब फिलहाल ये हेल ड्रैगन कहना भी इसको उचित नहीं होगा। ये एक स्ट्रेंज बीस्ट था जो कि बस किलिंग ही जानता था। पर ये अभी मतलब जियान को देखकर डर रहा था। इसके सामने जो भी बंदा है इसके सामने ये कांप रहा था और शायद इसका जो थोड़ा बहुत कॉन्शियसनेस बचा हुआ था उससे ये फील कर ले रहा था कि जियान की बॉडी में गोल्डन ड्रैगन किंग का पावर है। उधर सन ऑफ हेवन भी समझ जाता है। ये तुरंत ही अपने डार्क पावर से हेल ड्रैगन हेल ड्रैगन को कंट्रोल करने की कोशिश करता है और ये तुरंत इसके पास एक ड्रैगन ट्रेनिंग टालिस्मैन था, इसमें से एक ब्लैक की निकलती। ये एविल तो नहीं थी पर इतना थी कि इसके वजह से जो डेमन ड्रैगन था अभी शांत हो जाता है। मतलब इसके अंदर जो भय आ रहा था वो शांत हो जाता है और इसका जो सोल था मानो काम ना कर रहा, मतलब सामने वाला इसको बस कंट्रोल कर रहा था। सन ऑफ हेवन बस अब एक ही चीज सोच रहा था कि डेमन ड्रैगन जियान को मार देगा, उसके बाद जियान को जो भी सेंस पावर है इसे एब्जॉर्ब कर लेगा और जियान की बॉडी को ये एंडलेस डोमेन को थमा देगा। उसके बाद इसकी चारों तरफ बस जय जयकारी होगी और ये चुपचाप इस समय ऊपर रहता है और जियान और इस हेल ड्रैगन, ड्रैगन के बीच में जो बैटल शुरू होने वाला था इसके मजे लेने के लिए इन्हें ध्यान से देखने लगता है। हेल ड्रैगन तुरंत एक ड्रैगन क्लॉ अटैक जियान की तरफ लॉन्च कर देता है। इधर सन ऑफ हेवन जो कि जियान की तरफ देख रहा था और कहता है तुम अपने स्ट्रेंथ से हमसे फाइट करोगे, हालांकि तुम्हारे बॉडी में चार एट्रीब्यूट्स और कई सारी होली फ्लेम है, फिर भी तुम हमारे सामने, इवन तुम्हारा एंडलेस फायर डोमेन या अलायंस भी हमारे सामने चीटी ही है। इसकी बात सुनकर जियान फिर भी एक स्माइल देता है और तुरंत ही समय जियान के बॉडी से गोल्डन एनर्जीज बाहर निकलने लगती है और तुरंत ही फिर से ये जो हेल ड्रैगन था इस प्रकार के ऑरा को फील करके डरने लगता है। और आज वैसे भी जियान को बाकी कोई चीज बचा ना पाए या पाए, सेवन ट्रांसफॉर्मेशन जो था ड्रैगन गॉड का यही इसको मदद कर सकता था। और इसे सीक्रेटली इसने जब वो एक महीने इसके पास टाइम था, जब ये half step seven star incarnation पर गया था, उस समय इसने प्रैक्टिस कर लिया था और इसे अभी तक इसने यूज नहीं किया था। Seven transformation of dragon god को रूलर ऑफ गॉड भी कहा जाता है। अभी भी जियान अपने एंशिएंट जुआन रूलर या डेविल पावर को यूज नहीं करना चाहता था क्योंकि ये इसके ट्रम्प कार्ड्स थे। अभी जो हेल ड्रैगन था ये तुरंत एक पावरफुल अटैक जिसमें कि थंडर पावर, लाइट मतलब लाइटनिंग, वुड पावर फायर पावर और वाटर पावर चारों मिक्स थे। ये काफी वायलेंट ऑरा थी। एक डिस्ट्रक्टिव फोर्स जियान की तरफ बढ़ने लगता है। सन ऑफ हेवन कहते हैं इस प्रकार की फोर्स को कौन रोक सकता है। ये इसका एक परफेक्ट प्लान था। इधर स्वॉलोइंग किंग मतलब जियान को बचाना चाहते थे, पर ये जियान को एकदम काम देखकर हैरान हो जाते हैं कि क्या तुम श्योर हो कि तुम इस अटैक को डिसॉल्व कर पाओगे। अब जियान इनसे कहता है ये जो हेट्रेड पाल के रखा है ना इस बंदे ने जायो क्लैन के प्रति, आज यहीं पर मैं इसको खत्म कर दूंगा। अब इस समय तक जियान के पीछे एक गोल्डन शैडो प्रकट हो चुका था और धीरे धीरे करके ड्रैगन गॉड का ट्रांसफॉर्मेशन यूज करना शुरू करता है। फर्स्ट ट्रांसफॉर्मेशन इसकी बॉडी ड्रैगन फॉर्म में बदलने लगती है। जियान एक हाफ ड्रैगन और हाफ ह्यूमन बन चुका था। ये ड्रैगन गॉड का सिक्स ट्रांसफॉर्मेशन भी यूज करता है, dragon god's fury. Son of heaven भी जब इस प्रकार की पावर को देखता और स्वॉलोइंग किंग भी ये हैरान हो जाती है, ये तो ड्रैगन फैमिली का सुप्रीम लॉ वाला पावर है, ड्रैगन गॉड ट्रांसफॉर्मेशन। अब जियान जैसे ही बोलता है ड्रैगन गॉड सेवेंथ ट्रांसफॉर्मेशन, तुरंत ही मतलब जियान के पीछे एक दस हजार फीट के गोल्डन ड्रैगन किंग के समान एक शैडो प्रकट होता है और उनके बगल में सिल्वर ड्रैगन शैडोज भी कुछ प्रकट होते हैं। और ये जो टेक्निक था nine shadows of nine dragon kings था, सन ऑफ हेवन को भी अब समझ में नहीं आ रहा था ये बंदा ये तो जायो क्लैन का है, ड्रैगन ग्लैड गॉड का पावर्स इसके पास कैसे आए। और इस समय मतलब जियान के इस प्रकार के पावर के कारण ये जो हेल ड्रैगन था फाइनली ये नॉर्मल हो जाता है और ये जियान को मतलब इसके कंट्रोल में आ जाता है। इधर जो स्पिरिट सॉल्विंग किंग थे ये फील कर सकते थे कि जियान के बॉडी में इनके स्पिरिट क्लैन का भी पावर है, प्लस ये बंदा जो कि अभी भी सेवंथ स्टार इनकारनेशन के थोड़ा नीचे, पर इसका जो कॉम्बैट पावर है ये तो ओल्ड इमॉर्टल जायो यूनटियान के जैसा लग रहा है। अब इधर सन ऑफ हेवन काफी गुस्सा हो जाता है कि जियान तुम्हें इसकी अच्छी भरपाई करनी पड़ेगी। अब इधर सन ऑफ हेवन भी अपने पावर को रिलीज करता है। इसके पास भी डार्क ब्राउन फ्लेम्स थे और इस फ्लेम का फ्लक्चुएशन भी होली फ्लेम के क्लोज था काफी, शायद एक किंगडम ऑफ एंजल्स का कुछ पावर इसमें मिक्स था। अब इधर जियान तुरंत ही ड्रैगन हेल ड्रैगन को कहता है जाओ सॉल्विंग किंग को बचा लो, अगर उनको कुछ हुआ तो मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा। इधर ये हेल ड्रैगन जब से इसने ड्रैगन किंग को देखा था, गोल्डन ड्रैगन किंग को, ये काफी नॉर्मल हो गया था। और प्लस इस, इस बंदे जियान के पास टायरन ड्रैगन किंग का भी पावर है। ये जानता था जियान से पंगा लेना मतलब अपने ही ड्रैगन क्लैन से पंगा लेना। अब इधर जो ये सन ऑफ हेवन था ये अपनी पूरी ऑरा रिलीज कर रहा था। जियान भी देखता और कहता है ठीक है फिर, मतलब जियान कहता है तुम्हारा वर्ल्ड ऑफ हेल ये कुछ नहीं बस एक बकवास जगह है जिन्होंने मेरे जायो क्लैन को। ये सुनते ही बाकी जो लोग इस समय बैटल्स देख रहे थे Hell World के, हैरान हो जाते हैं मतलब इस बंदे को पहले से पता है। और इसमें जियान की बॉडी से सभी ऑराज को यह शांत कर दिया था और इसका जो ग्रीन डेविलिश पावर था ये बाहर निकलने लगता है। और जैसे ये लोग इस पावर को सेंस करते हैं ये समझ जाते हैं ये तो अंडरवर्ल्ड का पावर है। इनको समझ में आ गए थे जो पावर है ये अंडरवर्ल्ड गॉड का पावर है और इस प्रकार के पावर से ये लोग तो कुछ भी नहीं है, इवन ये सन ऑफ हेवन भी कुछ नहीं कर सकता। और तुरंत ही मतलब ये लोग इधर आने लगते हैं जो वर्ल्ड मास्टर यहाँ के थे और डेप्यूटी वर्ल्ड मास्टर जैवलिंग सान के रिनकारनेशन सील के साथ। फूजुन जो थे वो कहते हैं वाइस वर्ल्ड मास्टर आप ये क्या कर रही हो। तभी ये जो वाइस वर्ल्ड मास्टर थी कहती हैं अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमारा Hell World बचेगा भी नहीं। इधर सन ऑफ हेवन लगातार अटैक कर रहा था जियान पर, पर जियान को कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा था, मतलब इसके बॉडी पर कोई हार्म ही नहीं हो रहा था। अब जियान इसकी तरफ देखता और कहता है क्या तुम ट्राई कर लिए पूरे मेथड्स। इधर ये सन ऑफ हेवन एक डेमी गॉड स्किल्स निकालता है और जब तक ये इसे रिलीज कर पाता जियान इसके हाथ से ये चीज छीन लेता है। और डेमी गॉड लेवल की टेक्निक बहुत कम ही मानी जाती है और शायद इसको लग रहा था इस टेक्निक से शायद ये जियान को हरा सकता था और शायद आज इसका भी बदनसीब था कि ये जियान से मिला। और डेविल पावर के कंपेरेबल का कोई पावर शायद है भी नहीं इस दुनिया में।
अगर है भी कुछ लोग तो वो या तो ह्यूमन वर्ल्ड के सेंटर में एक आधी और एक आधी एंजल किंगडम में, और एक नए एट्रीब्यूट का ये पावर भी माना जा सकता है। अब जियान इसकी तरफ देखता और कहता है मेरे xaio फैमिली का जो रिवेंज है तुम्हारे से शुरू होता है। अब इस समय जियान कोई जियान नहीं था, एक ये रियल डेविल था। सन ऑफ हेवन डरने लगा था और ये तुरंत ही अपनी बॉडी हो, सोल या ब्लड हो, इनको बर्न करने लगता है। जियान के हाथों में इसका डेविल स्पेयर था, पर इस समय सन ऑफ हेवन के बॉडी से कुछ लाइट पावर्स निकल रहे थे, मिल्की वाइट फ्लेम। पर जियान तुरंत ही अपने डेविल पावर से डायरेक्टली सन ऑफ हेवन को इसके हेड पर एम करके एक अटैक कर देता है। और जियान भी फील कर रहा था ये जो मिल्की वाइट पावर है इसके डेविल पावर के लिए खतरा हो सकती है और इसे पूरी तरह से जलने नहीं दे सकता था, और शायद इस मिल्की वाइट फ्लेम से रिइंकार्नेशन पावर वाले भी टक्कर नहीं कर सकते थे। तो गाइस स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं।